हेलो फ्रेंड्स, Knowledgekidunia और यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अंकुश और आपके लिए आज मैं लेके आया हूं वर्ड का एक बहुत ही शानदार ट्यूटोरियल जिसमें आज हम सीखेंगे बेसिक एडजस्टमेंट। क्योंकि अक्सर लोग जब वर्ड पर वर्क करते हैं तो उनको छोटी-छोटी परेशानियां आती है, प्रॉब्लम्स आते हैं, तो उसको कैसे हम शॉर्ट आउट करेंगे, कैसे हम दूर करेंगे और हम बेहतर तरीके से और आसानी से कैसे वर्ड पे वर्क कर सकते हैं, तो मैं आपको बेसिक ट्यूटोरियल्स के थ्रू आपको ये बहुत ही इजी वे में समझाऊंगा और उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाएं और लोगों को शेयर करें ताकि वो भी इनका बेनिफिट ले सकें। ओके, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो मैं कुछ टेक्स्ट यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। सपोज मान लीजिए मुझे कुछ हेडिंग लिखना है। ओके, तो मान लीजिए मुझे हेडिंग लिखना है M S Office Word 2019। Okay, then इस टेक्स्ट को मैं जब टाइप किया तो ये जब भी कोई भी न्यू टेक्स्ट आप टाइप करेंगे किसी लाइन पर तो पहला आपको ध्यान देना है कि इसका इंडेंट पोजीशन कहाँ है, क्योंकि जब आप कोई भी लाइन स्टार्ट करते हैं तो वो लाइनिंग का स्टार्टिंग जो होता है वो इंडेंशन के बेसिस पे होता है। तो दो इंडेंट मेरे पास अवेलेबल होता है, एक को हम लेफ्ट इंडेंट बोलते हैं, then एक को हम राइट इंडेंट बोलते हैं। ओके, तो स्टार्टिंग कहाँ से होगा, लेफ्ट इंडेंट से। Then left indent पे यहाँ पे स्टार्टिंग है मेरा। जब आप लास्ट में क्लिक करके एंटर प्रेस करते हैं तो ये टेक्स्ट क्या होगा, नीचे ड्रॉप होगा। ओके, then आप यहाँ पर फिर से टाइप कर सकते हैं, जैसे कि मैंने ब्रैकेट में टाइप करना है मुझे वर्ड 2007। ओके, then इसका स्टार्टिंग क्या है, इस पॉइंट पे। Then मैं अगेन इंटर प्रेस करूंगा, फिर स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर आएगा। Then again enter press करूंगा कुछ टाइप करके, then starting point यहाँ पर आएगा। It means कि ये न्यू लाइन का स्टार्टिंग पॉइंट होता है इंडेंट को शो कराना। ओके, तो इंडेंट जहां पर भी अवेलेबल होगा, आप जब भी इंटर करेंगे, इंटर करने से न्यू लाइन पे आप शिफ्ट होते हैं तो न्यू लाइन आपको कहाँ से स्टार्टिंग करेगा वो आपको इंडेंट डिसाइड करके देता है। It means कि आप इंडेंट को जब मूव करेंगे तो आपका न्यू लाइन का स्टार्टिंग पॉइंट भी मूव हो जाएगा। ओके, सपोज मुझे एम एस ऑफिस वर्ड पे अंदर कंटेंट बनाना है जो मुझे थोड़ा स्पेस देके लिखना है, लेकिन जब मैं इंटर प्रेस करूं तो वो इस स्टार्टिंग पॉइंट पर ना रहे, वो डायरेक्ट इस पॉइंट पर आए। सपोज इस पॉइंट पर आए 0.5 पे, तो मुझे इस इंडेंट को शिफ्ट करना होगा। तो इंडेंट को शिफ्ट करने के लिए मेरे पास ऑप्शन होता है increase indent, decrease indent. Increase indent 0.5 inch increase करेगा, डिक्रीज इंडेंट 0.5 इंच डिक्रीज करेगा वन टाइम में। ओके, it means आप टू टाइम प्रेस करेंगे तो ये 1 पे आ जाएगा, फिर अगेन प्रेस किए 1.5, then again press किए 2। तो इस तरह से आप इंक्रीज डिक्रीज <laughs> कर सकते हैं। सॉरी, इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं आप अपने इंडेंशन लेवल को। ओके, it means कि जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिक इस लाइन पर आया। सपोज मुझे यहाँ पर लिखना है होम टैब, ऑलराइट, then मैं एंटर प्रेस करूंगा तो अब मुझे 0.5 लेवल पर ही वो न्यू लाइन प्रोवाइड करेगा क्योंकि इसका इंडेंशन पॉइंट मैंने चेंज कर दिया है। Then मैं लिखा यहाँ पर इंसर्ट टैब, then again मैं इंटर किया और जब भी आप रॉन्ग कुछ लिख देते हैं तो रेड मार्किंग इंडिकेट करता है, मैंने आपको बताया था। Then आप उस वर्ड पर राइट क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन देगा कि आपको क्या लिखना है। ओके, then मेरा वर्ड जो है वो इन दोनों से रिलेटेड नहीं है क्योंकि मैंने थोड़ा अल्टर ही वर्ड कुछ लिख दिया है। Then मुझे खुद से टाइप करना होगा। ऑलराइट, then मैं एंटर किया तो देखिए ये न्यू लाइन मुझे इस तरह से प्रोवाइड कर रहा है। ओके, then मैं चाहता हूँ अब मैं एंटर करूँ तो मेरा यहाँ पर पॉइंट आ रहा है वो फिर से अपने प्लेस पर चला जाए। Then मैं इसको क्या करूँगा, डिक्रीज कर दूंगा इंडेंट लेवल को। Then again मैं यहाँ पर आ गया। Then suppose मुझे यहाँ पर लिखना है Formatting, then मैं Formatting लिखा। Then मैं इंटर प्रेस कर रहा हूँ तो ये इस लाइन से स्टार्ट हो रहा है। Then again मुझे इस लाइन को आगे बढ़ाना है। Then मैं इसको यहाँ पर सेट कर दिया। Then मैं यहाँ पर लिखूंगा कलर, then enter किया, मैं लिखा फॉन्ट डिजाइन, then मैं इंटर किया, यहाँ पर लिखा स्टाइल्स। ओके, तो इस तरह से मैं चेंजेस कर सकता हूँ अपने इंटर के लेवल को कि जब मैं इंटर प्रेस करूंगा जो न्यू लाइन आएगा वो कहाँ से स्टार्ट होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि टैब सेट हम लोग कैसे करते हैं, टैब का यूज कहाँ पर होगा और किस लिए करते हैं उसका पहले मैं बेसिक बताता हूँ आपको। ओके, सपोज मैंने यहाँ पे लिखा नेम, ओके, then मुझे थोड़ा स्पेस देके यहाँ से लिखना है अपना नेम, तो मैं टैब करके जाता हूँ, तो इतना टाइम टैब प्रेस किया, then मैं यहाँ पे लिखा ankush garg. ओके, then मैं इंटर किया, यहाँ पे लिखा मैं फादर्स नेम, फिर मुझे टैब करके इतना दूर जाना हो रहा है, then मैं यहाँ पे लिखा ऋषिलाल गर्ग, then मैं इंटर किया क्वालिफिकेशन, then मुझे टैब करके फिर आगे जाना होगा। ओके, तो इस तरह से मुझे मल्टीपल टाइम टैब सेट करना हो रहा है। और टैब का यूज आप तब करते हैं जब आपको एक लाइन में दो प्लेस पे लिखना हो और जिसके बीच का डिस्टेंस जो है वो एक लाइन, दो लाइन, तीन line, it means multiple lines के लिए सेम हो, मल्टीपल लाइंस के लिए सेकंड जो एरिया है, ये जो एरिया है इसका जो एरिया का स्टार्टिंग है वो सेम हो, तो उसके लिए आप टैब सेट करते हैं। तो सिंपली हम कैसे टैब सेट करेंगे, तो देखिए सिंपल ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा। तो आपको सिंपली क्या करना है कि इस ऑप्शन को डायरेक्ट यहाँ पर सेट करना है कि मैं यहाँ पर डायरेक्ट टैब कर दूं। तो मैं टैब इतने बार प्रेस किया तो मैं यहाँ पे आया, मैं डायरेक्ट टैब प्रेस करूंगा तो डायरेक्ट यहाँ पर कैसे आएगा, तो सिंपली आपको 3 पर क्लिक करना है। जैसे ही आप 3 पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक एल शेप का मार्क आएगा जिसको हम लोग टैब मार्क बोलते हैं। Then जैसे ही आप टैब प्रेस करेंगे वो डायरेक्टली यहाँ से जंप करके कर्सर को इस टैब मार्क पे सेट कर देगा। Then मैं यहाँ पे टाइप करूँगा, फिर अगेन मैं इंटर किया, then मैं फादर्स नेम लिखा यहाँ पर, और जैसे ही मैं टैब प्रेस करूँगा ये डायरेक्ट मेरे प्लेस पर मुझे पहुँचा देगा। ओके, तो ये आपका बेस्ट ऑप्शन होता है कि अगर आपको मल्टीपल एरियाज बनाना है सिमिलर लाइन पे और मल्टीपल लाइंस के बीच का गैपिंग सेम होना चाहिए आपको, तो आप टैब सेट करेंगे। सपोज मुझे कॉलम वन, कॉलम टू, कॉलम थ्री लिखना है। ओके, then मैं इस टैब को कैसे रिमूव करेंगे, तो इसको नीचे ड्रैग कर दीजिए, सिंपली ये रिमूव हो जाएगा। ओके, then मैं एक टैब टू पर सेट किया, एक टैब फोर पर सेट किया। ओके, then मैं यहाँ पे लिखा सपोज कॉलम वन, फिर टैब किया कॉलम टू, फिर टैब किया कॉलम थ्री, then मैं अगेन एक सिक्स पे ले लेता हूँ कॉलम फोर। तो देखिए थोड़ा सा जो स्पेस है वो नीचे आ जा रहा है। It means कि मुझे थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना होगा अपने टैब पे। तो मैं सबको सेलेक्ट करूँगा और इस टैब को मैं एक इंच पीछे करूँगा, इस टैब को मैं एक इंच पीछे करूँगा, इस टैब को मैं एक इंच पीछे करूँगा। तो देखिए क्या हुआ कि सबका गैपिंग मैंने इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है यहाँ पे। ओके, तो इस तरह से आपको सेट करना है, तो आप इस तरह से टैब सेट कर सकते हैं। Then मैं यहाँ पर इंटर करके जाऊँगा तो कॉलम वन में मुझे डेटा लिखना था, कॉलम टू में मुझे डेटा लिखना था। तो ये आपका परफेक्ट डेटा इंटर करने के लिए बेस्ट तरीका होता है, जिससे आप टैब करके अपने डेटा को क्या कर सकते हैं, शिफ्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से सिंपली आपको क्या करना है, बस आपने आपको डेटा इंटर करना है। ओके, then data enter किया मैंने, ओहो चलिए फोर लिखा मैंने यहाँ पे, simply enter, then four, then tab five, then tab, then six, then tab, seven, then tab. तो इस तरह से सिंपली आपको क्या करना है, एंटर करना है, डेटा पुट करना है। तो आपके अकॉर्डिंग डेटा क्या होगा, परफेक्ट सेट होते जाएगा। सपोज आपने सब्जेक्ट लिखा है, सब्जेक्ट का आपको डिटेल्स देना है, then आप यहाँ पे टैब सेट करके उसका डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ Hindi, then English, then maths, then science, then SST. Okay, तो इसका मुझे गैपिंग सेट करना है, तो मैं सिंपली सिलेक्ट करूंगा, एक टैब, दो टैब, तीन टैब, चार टैब, पांच टैब। ओके, मैं इस तरह से टैब सेट कर लिया। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रोल, राइट। चलिए यहाँ पे मैं इंटर करूँगा, यहाँ पे लिखा रोल नंबर 102, हिंदी में इतना मार्क्स। तो इस तरह से आपका जो गैपिंग है वो परफेक्ट बनेगा, और गैपिंग तो परफेक्ट बनेगा ही, साथ में आपका जो डिटेल्स है वो देखने में भी आपको बेटर लगेगा और परफेक्ट आपका एक लुक शो करेगा, जो परफेक्ट डॉक्यूमेंट बनाने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो इस तरह से आपको टैब सेट का यूजेस करना है। Then suppose मुझे यहाँ पर अब टैब, इस टैब का रिक्वायरमेंट तो है, लेकिन मुझे इस फॉर्मेट में अब टैब नहीं चाहिए, मुझे दो टैब चाहिए। तो उसके अकॉर्डिंग मैं क्या करूँगा, मैं इस टैब्स को रिमूव करूँगा। ओके, मैं सिंपली इस लाइन के लिए रिमूव कर रहा हूँ, इन लाइंस के लिए नहीं रिमूव किया हूँ। तो इस लाइन के लिए रिमूव किया, it means कि ये लाइन और इसके नीचे का एरिया के लिए वो टैब हट गया है। ओके, then suppose मुझे यहाँ पे लिखना है नेम। ओके, then मुझे यहाँ पर टैब चाहिए, मैं टैब सेट किया, then tab किया। ओके, उसके बाद जो भी यहाँ लिखना है मैं लिख दिया। तो इस तरह से आपको टैब सेट का यूजेस करना है इक्वल गैपिंग के लिए। ओके, तो टैब को इस तरह से आप रिमूव कर सकते हैं। ओके, then मैं यहाँ पे कुछ पैराग्राफ बनाता हूँ। सपोज मैंने ये पैराग्राफ बनाया, आप इसको सिलेक्ट किए। Then देखिए मुझे सपोज इस पैराग्राफ में कुछ चेंजेस करना है, तो पहला चीज इसको आप डायरेक्टली मैनुअली भी मूव कर सकते हैं, या फिर मैंने बताया यहाँ से इंक्रीज और डिक्रीज करके मूव करिए। इसको आपको मैनुअली ही मूव करना होगा इस तरह से। ओके, then इसका लाइन इक्वल है, इधर का लाइन इक्वल नहीं है, तो आपको इसके लिए जस्टिफाई करना होता है ताकि आप बोथ साइड से इक्वल सेट कर सके। Then मैं इसको थोड़ा इटैलिक कर देता हूँ, तो ये बेसिक सेटिंग हो गया। Then line spacing को आपको मेनली सेट करना होता है जब आप अपने टेक्स्ट को लिखते हैं, तो इस तरह से आप लाइन के बीच का डिस्टेंस को भी मैनेज कर सकते हैं। ओके, तो ये था आपका basic about tab, about indent, और आपका ये जो Formatting होता है लेफ्ट सेंटर राइट जस्टिफाई करके आप उसको सेट कर सकते हैं। ओके, then हम बात करेंगे अदर ऑप्शंस की। जैसे सपोज मुझे कुछ डिज़ाइन बनाना है, मैं यहाँ पे एक टॉपिक लिखता हूँ हेडिंग। ओके, तो इस हेडिंग के जगह पे मुझे अपना एक बेसिक हेडिंग लिखना होगा जिससे रिलेटेड मैं वर्क करूँगा। सपोज मुझे मान लीजिए किसी चीज़ का क्वेश्चन बनाना है। ओके, then मैं यहाँ पे लिखूंगा test one M S Office Word. Okay, then इसको मुझे थोड़ा हाईलाइट करना है, तो मैंने आपको बताया था कि फॉन्ट्स कुछ होते हैं जो हम लोग यूज़ कर सकते हैं, dark font, light font. Okay, तो मैं एरियल ब्लैक लिया, then मैं इसको थोड़ा बड़ा करूँगा, बोल्ड ऑलरेडी ये रहता है आपका। Then आपको जो भी Formatting अप्लाई करना है आप उसको कर देंगे। Then मैं इंटर प्रेस करूँगा, इंटर प्रेस करूँगा तो अभी भी ये डिज़ाइन रहता है, तो आप सिंपली क्लियर फॉर्मेट कर दें। क्लियर फॉर्मेट करने के बाद आप कुछ भी यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसे मुझे यहाँ पे क्वेश्चन वन बनाना है, ठीक है, वन नंबर देना है, तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन टाइप किया कि which option is used to change the color of the selected text. Okay, then मुझे यहाँ पे ऑप्शन देना है। सपोज मुझे ऑप्शन देना है text colour, shading, high, text highlighter, none. Okay, then इसको मैं वन टू थ्री और इसको ए बी सी डी आपको चेंजेस करना है, इसको कोई पॉइंट देना है। Then मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा बुलेट्स। आपके पास डिफरेंट बुलेट्स ऑप्शन होता है जो आप बुलेट यूज़ कर सकते हैं। सपोज ये टेस्ट है तो मैं इसको थोड़ा मीन्स स्टडी लुक दूंगा, तो स्टडी लुक दूंगा तो मेरे पास स्टडीज से रिलेटेड एक बुक ऑप्शन है। Then suppose मुझे यहाँ पे क्वेश्चन मार्क चाहिए, मेरे पास क्वेश्चन मार्क है, तो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं कि आपको कैसा बुलेट, कैसा डिज़ाइन स्टार्टिंग में रखना है। और अगर आपके पास ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है तो आप simply define new bullets option पे जाएंगे, आपके पास सिंबल ऑप्शन होगा, आप सिंबल को सिलेक्ट करेंगे। ओके, तो सिंपली सिंबल को सिलेक्ट करने के लिए आपको पा, आपके पास क्या होता है, डिफरेंट फॉन्ट होते हैं जिनको हम सिंबल के डेफिनेशन में रखते हैं। जैसे कि आपके पास यहाँ पे सिंबल मेंशन है, इस पे क्लिक करके डब्लू प्रेस करें। ओके, डब्लू प्रेस करेंगे तो आपके पास विंगडिंग्स, वेबडिंग्स का बहुत सारा ऑप्शन आएगा। देखिए इस तरह से वेबडिंग्स आया, तो यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप का डिजाइन्स मिलेगा जो कि आप अपने बुलेट में अप्लाई कर सकते हैं किसी टेक्स्ट के फ्रंट में। ओके, then Wingdings option होता है, आप विंगडिंग्स लेंगे। वेबडिंग्स, विंगडिंग्स, ये सब आपका स्पेशल कैरेक्टर्स होता है जिसमें आप डिफरेंट टाइप के आइकन्स को अपने किसी भी लाइन के फर्स्ट में सेट कर सकते हैं। ओके, तो सपोज मुझे क्वेश्चन टाइप का कुछ ऐड करना है तो मैं इसको ले सकता हूँ, मैं इसको ले सकता हूँ। ओके, तो इस तरह का कोई भी ऑप्शन आप यूज़ कर ले। मैं कंप्यूटर से रिलेटेड बना रहा हूँ तो चलिए मैं इसको लूँ, इसको ले लेता हूँ। ओके, then मैं ओके करके ओके कर दूंगा तो ये क्या होगा, यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ओके, जैसे ही आप कोई भी बुलेट ऐड करते हैं तो ये ऑटोमेटिक इंडेंशन को मूव करेगा। ठीक है, तो आपको इसको फिर से वहीं पर ले जाना है। तो सिंपली मैं क्या करूंगा, इसको यहाँ से मूव करूंगा। इसको मैनुअली आप मूव मत करिएगा, मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आप यहाँ से मूव करिए, मैनुअली भी कर सकते हैं। देखिए अब यहाँ पे दो इंडेंट हो गया, ये टॉप हेड होता है, ये बॉटम हेड होता है। तो बॉटम हेड से अगर आप मूव करते हैं तो दोनों हेड मूव होगा, लेकिन टॉप हेड से मूव करेंगे तो केवल आपका बुलेट जो सिंबल है वही केवल मूव होगा। It means कि इसका यूज आप कर सकते हैं अगर आपको टेक्स्ट और बुलेट के बीच में स्पेस अलाउ करना है तो लेकिन ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इसको मूव करेंगे तो इसको आपको पोजीशन देना है, क्योंकि हेडर जो होता है नीचे वाला वो आपका दोनों इंडेंट के पोजीशन को मूव कर देता है। इसको हम लोग बेसिकली फर्स्ट लाइन हेडर बोलते हैं और ये आपका मिक्स हेडर होता है लेफ्ट इंडेंट का। ओके, देन मुझे यहाँ पर क्वेश्चन ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे वन टू थ्री नंबर देना चाहता हूँ। तो मेरे पास नंबर ऑप्शन है, मैं यहाँ से नंबर ऐड किया। जैसे ही मैं नंबर ऐड कर रहा हूँ ये ऑटोमेटिक क्या हो रहा है, फिर इसको भी अंदर शिफ्ट कर दे रहा है। ओके, मैं यहाँ पे थोड़ा स्पेस दे देता हूँ। देन ये ये आ गया, मुझे इसको भी थोड़ा सेट करना है प्रीवियसली। देन इस सब में मुझे ऐड करना है one two three four A B C D. तो फिर मैं अगेन नंबर फॉर्मेट पे जाऊंगा, मैं यहाँ से चूज कर सकता हूँ नंबर फॉर्मेट, या फिर आप चाहते हैं टिक आउट बॉक्स हो तो टिक आउट बॉक्स के लिए आप इस ऑप्शन पे जाएंगे तो आप इस तरह से एक ब्लैंक बॉक्स ले सकते हैं। ब्लैंक बॉक्स में कोई भी पर्सन टिक कर सकता है अगर आप उसको प्रिंट आउट करके देंगे तो। ओके, या फिर आप सिंपली क्या करेंगे, डिफाइन न्यू बुलेट ऑप्शन पे चले जाएंगे। डिफाइन न्यू बुलेट ऑप्शन में सिंबल होगा और सिंबल में फिर विंगडिंग्स और वेबडिंग्स लेंगे, जिसमें आपको डिफरेंट टाइप का बॉक्सेस मिलेगा। ये सब बॉक्सेस को आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बॉक्सेस आ गया। देन बॉक्सेस को थोड़ा अंदर मूव करना है, फिर आप इससे उसको मूव करेंगे कि आपको कहाँ पर रखना है। और अगर सपोज बॉक्सेस को थोड़ा बड़ा करना है तो किसी भी एक बॉक्स पर क्लिक करेंगे, देन उसका साइज को आप जैसे टेक्स्ट का साइज इंक्रीज करते हैं उसी तरह से आप यहाँ से साइज को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। ओके, तो ये आपका बेसिक सा एक क्वेश्चन बन गया जिसके बेसिस पे आप क्वेश्चनायरीज बना सकते हैं। ओके, अपने प्रोजेक्ट के लिए। देन मैं यहाँ पे टू लिख के डॉट दूंगा, ये टू में शिफ्ट हो जाएगा। देन आपको अब क्या करना है कि इस क्वेश्चन को कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट करना है। ओके, तो ये आपका सिमिलर आ जाएगा। अब आप इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप अपने डेटा को चेंज करेंगे। ठीक है, जैसे मैं क्वेश्चन टू टाइप करता हूँ कि dash option helps to copy the formatting of text and apply it into other text. Okay, then suppose मैं यहाँ पे एक और ऑप्शन दे देता हूँ फॉर्मेट पेंटर। ऑलराइट, तो ये आपका तुरंत ही क्वेश्चन क्या हो गया, एडिट हो गया। तो इस तरह से आपको केवल बेसिक चेंजेस करना होगा और आपको बार-बार उसको इंसर्ट करने का भी ज़रूरत नहीं है। तो ये आपके काम को फास्ट करेगा। देन अगेन मैं कॉपी करूंगा और इसको मैं पेस्ट कर दूंगा। देन मैं फिर डिटेल्स को क्या करूँ, चेंज कर दूंगा। तो इस तरह से आपको सिंपली क्या करना है, क्वेश्चंस बनाना। आप इजीली वे में अपने प्रोजेक्ट के लिए या फिर अपने स्कूल्स में आप वर्क करते हैं या कोई फैकल्टी हैं आप, तो आप इसको सिंपली यूज़ कर सकते हैं क्वेश्चंस बनाने के लिए। ये बहुत ही ईजी और बेस्ट मेथड होता है। ओके, और चलिए, तो ये हो गया आपका। अब बेसिकली सिंपली आपको क्या करना है, जैसे आपको इस तरह से एरिया सेलेक्ट करना होता है तो आपको इतना सिलेक्शन का ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली वन के थोड़ा सा लेफ्ट में जाएंगे तो देखिए एरो क्या हो रहा है, शिफ्ट हो जा रहा है। Then आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा ओवरऑल लाइन को क्या करेगा, सेलेक्ट कर देगा। Then आप कंट्रोल प्रेस करेंगे और फिर अगेन टू के आगे आएंगे, फिर क्लिक कर देंगे तो दोनों लाइन सेलेक्ट हो गया। Then again three पे हम जाएंगे और हम क्लिक कर देंगे कंट्रोल के साथ। तो कंट्रोल का काम होता है मल्टीपल सिलेक्शन करना, और जैसे ही आप लाइन के थोड़ा सा लेफ्ट में जाते हैं ये आपको एक एरो देता है, जिस एरो से आप कंप्लीट लाइन को वन क्लिक में ही सेलेक्ट कर सकते हैं। Then आप बोल्ड कर दीजिए या फिर आपको जो भी ऑप्शंस अप्लाई करना है आप उसको सिंपली अप्लाई कर सकते हैं वन टाइम में पूरे कंप्लीट हेडिंग टेक्स्ट को, हेडिंग क्वेश्चंस को। तो ये आपका बेस्ट मेथड होता है जो आपको प्रैक्टिस करना है, जिससे आप अपने वर्क को इजी और वेरी फास्ट वे में कर सकते हैं। ओके, चलिए then हम लोग बात करेंगे कि हम लोग जैसे कि इसमें अप्लाई कर दिए हैं बोल्ड इटैलिक। अब सपोज मुझे एक लाइन देना है यहाँ पे, तो मैं बॉर्डर ऑप्शन चूज करूंगा और बॉटम लाइन इंसर्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे बॉर्डर <coughs> आपका एक बॉटम लाइन में शिफ्ट हो गया। Then आपको जो भी कलर अप्लाई करना है आप सिंपली यहाँ से कलर चूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको सपोज मान लीजिए व्हाइट कलर लेना है तो व्हाइट तो दिखेगा नहीं, तो आप कोई भी कलर यहाँ से चूज कर लीजिए जो इफिशिएंट कलर हो, अट्रैक्टिव कलर हो। आप यहाँ से डिफरेंट कलर बुलेट्स का भी रख सकते हैं, डिफरेंट कलर टेक्स्ट का भी रख सकते हैं। सपोज आपको इसका कलर डिफरेंट रखना है, then मैं यहाँ पे चूज करूंगा और मैं यहाँ से कलर चूज कर सकता हूँ कि मुझे अपने टेक्स्ट बॉक्स का कलर कैसा रखना है। तो सिंपली आपको किसी भी बॉक्स पे क्लिक करना है और ऑप्शन पे, कलर ऑप्शन पे जाना है। Then आप यहाँ से चूज कर लें कि आपको अपने टेक्स्ट बॉक्स का कलर कैसा रखना है, यानी कि जो टिक आउट बॉक्स आप करेंगे वो कैसा रखना है सिंपली। ओके, then इसका कलर चेंज करना है तो वन पे क्लिक करेंगे, then option पे जाएंगे हम और हम इस तरह से सिंपली कलर चेंज कर सकते हैं जो भी आपको चेंजेस करना है। ओके, तो ये सब बेसिक बेसिक ऑप्शंस है जिसमें लोग वर्क करते हैं तो प्रॉब्लम्स आते हैं उनको। तो सिंपली आप यहाँ से क्या करेंगे कि चेंजेस करेंगे बेसिक ऑप्शंस को, और इससे रिलेटेड जो भी इश्यूज होगा वो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएं ताकि मैं उसका और बेहतर सॉल्यूशन ला सकूं। Then हम लोग बात करेंगे टेबल ऑप्शन की, जिसमें आपका एक इम्पॉर्टेंट ऑप्शन मैं आपको आज बताऊंगा। जैसे कि मैंने टेबल बना लिया, ओके, then table को इस तरह से कस्टमाइज हम कर सकते हैं, हमने पहले भी देखा था। सपोज मैं यहाँ पे नेम लिखा और मैं यहाँ पे लिखता हूँ grade, grade point, grade point, alright. चलिए, तो यहाँ पे मैं लिखा सपोज नेम कि Aman grade point O, then Avinash grade point E, जो भी नेम ऐड नहीं होता है आप उसको राइट क्लिक करके सिंपली ऐड टू डिक्शनरी कर दें। Ashwin grade point E, then Madhav grade point O, then Devi grade point O, Ankita grade point E. Okay, तो इस तरह से मैंने अपने कुछ फ्रेंड्स के नेम यहाँ पे मेंशन किए, कुछ ग्रेड पॉइंट्स मैंने मेंशन किए। अब ये तो आपका बेसिक डिटेल्स हो गया। ओके, सपोज ये लिस्ट बहुत बड़ा है और आपको क्या करना है, अल्फाबेटिकली डेटा को अरेंज करना है। ओके, तो Excel तो आपको डायरेक्ट ऑप्शन प्रोवाइड करता है, साथ ही साथ आपको वर्ड भी डायरेक्ट ऑप्शन प्रोवाइड करता है, जिसके बेसिस पे आप अपने डेटाज को अल्फाबेटिकली अरेंज कर सकते हैं। ओके, then मुझे सपोज ऐड करना है तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। ओके, नेम को मैंने सेलेक्ट किया, then मैं होम मेन्यू पे चला जाऊंगा और आपके पास यहाँ पर एक ऑप्शन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट। शॉर्ट का काम होता है डेटा को अल्फाबेटिकली और न्यूमेरिकल ऑर्डर में सेट करना, जिसके बेसिस पे आप डेटा को इजी और इफेक्टिवली ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और उसको आप एक बेहतर report में शो कर सकते हैं। Then मैं इस पर क्लिक करूंगा और मुझे सिंपली असेंडिंग या डिसेंडिंग चूज करना है, then मैं ओके कर दूंगा। ओके, क्लिक करना है, then मैं चूज करूंगा और सिंपली मैं ओके कर दूंगा। ओके, तो इस तरह से देखिए ये क्या हो गया, चेंज हो गया। ये आपका जो अल्फाबेट ऑर्डर है उसके अकॉर्डिंग अमन का, फिर अंकिता, फिर अश्विन, फिर Avinash, then Devi, then Madhav. Okay, then suppose मुझे इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में चेंज करना है, then मैं इसको सिलेक्शन करूंगा, सिलेक्शन करके मैं सिंपली फिर से शॉर्ट ऑप्शन में जाऊंगा, then इस बार मैं डिसेंडिंग ले लूंगा और मैं यहाँ से डिसेंडिंग करके मुझे यहाँ पे कॉलम वन लेना है, then मैं ओके कर दूंगा। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, ये डेटा ऑटोमेटिक शिफ्ट हो जाएगा। तो ये बहुत ही इजी और इम्पोर्टेंट ऑप्शन है जिसके बेसिस पे आप चेंजेस कर सकते हैं। सपोज मुझे इसके जगह पे मार्क्स लिखना है, okay, suppose twenty, then thirty, then fifteen, then forty two, then forty two then thirty two okay then मैं इसको सेलेक्ट किया। अब मुझे नंबर के बेसिस पे चेंज करना है तो मैं नंबर सेलेक्ट करूँगा then short पे जाऊँगा और ये जो टेक्स्ट है ये आपका नंबर में शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ से मैं कॉलम टू ले लूँगा। जिस कॉलम पे आपको करना है वो कॉलम लेंगे then यहाँ पे टाइप चूज करेंगे कि आपका टेक्स्ट है, आपका नंबर है या फिर आपका डेट है। Then ascending करना है या डिसेंडिंग करना है, देन आपको ओके कर देना है। तो देखिए इसके बेसिस पे ये क्या किया, असेंडिंग ऑर्डर में चेंज कर दिया। अब सपोज मुझे हाईएस्ट वैल्यू पहले चाहिए, लोवेस्ट वैल्यू लो में चाहिए, तो इट मीन्स मुझे डिसेंडिंग ऑर्डर करना होगा। तो मैं फिर से शॉर्ट पे जाऊंगा, मैं इसको सिलेक्ट करूंगा कॉलम टू, देन मैं नंबर, देन इस डिसेंडिंग, देन ओके कर दूंगा। तो ये आपका डेटा चेंज कर देगा। तो इस तरह से आप सिंपली शॉर्ट कर सकते हैं अपने डेटा को और ये बहुत ही इजी और इम्पॉर्टेंट ऑप्शन है जब आप वर्ड पे टेबल से रिलेटेड कुछ वर्क करते हैं और कुछ डेटा आप एंटर कर रहे हैं इस तरह का, तो आप उसको सिंपली चेंज कर सकते हैं। ओके, तो ये था कुछ बेसिक ऑप्शंस और, और कुछ बेसिक ऑप्शंस देखते हैं। देन हम लोग बात करेंगे इंसर्ट ऑप्शन में। ओके, इंसर्ट ऑप्शन में एक सिंबल ऑप्शन होता है जो मोस्टली यूज किया जाता है। आपको अगर किसी भी प्लेस पर कोई भी सिंबल ऐड करना है तो आप इसका यूज कर सकते हैं। सपोज आप ये क्वेश्चनरीज बना रहे हैं और क्वेश्चनरीज में आपको ये जो टिक आउट ऑप्शन है ये आपको बाद में देना है या फिर आपको कोई सिंबल कहीं पर ऐड करना है। ओके, तो सिंबल कैसे ऐड करेंगे, तो सपोज मुझे यहाँ पर सिंबल ऐड करना है। ओके, तो मैं यहाँ पर सिंबल ऑप्शन पे जाऊंगा, देन मैं सिंबल चूज करूंगा। अगर यहाँ पे आपको सिंबल अवेलेबल नहीं है देन मैं मोर सिंबल ऑप्शन पे चला जाऊंगा। फिर अगेन आपको कुछ चीज़ों का हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी आपको सिंबल चाहिए होगा तो आपको फॉन्ट में विंगडिंग्स, वेबडिंग्स, ये सब कुछ बेसिक फॉन्ट डिज़ाइन होते हैं जो हर कंप्यूटर में पहले से आपको अवेलेबल कराए जाते हैं, जिसमें डिफरेंट टाइप के आइकन्स डिज़ाइन होते हैं जो आपने वर्ड डॉक्यूमेंट में आप यूज़ कर सकते हैं। सो सिंपली आपको जो भी डिज़ाइन चाहिए आप उस डिज़ाइन को यहाँ से क्या करेंगे, चूज करेंगे और आपको अपने डिज़ाइन को चूज करना है। देन आप इंसर्ट करके क्लोज कर देंगे तो कर्सर जहाँ पर होगा वहाँ पर वो डिज़ाइन अवेलेबल हो जाएगा। देन आप उसको रिसाइज कर सकते हैं। इस तरह से आप उसको रिसाइज करके कहीं पर सेट कर सकते हैं। ओके, ये भी आपका एक टेक्स्ट की तरह ट्रीट होगा। तो इस तरह से आप ऑप्शंस का यूज करेंगे जिससे आप अलग-अलग टाइप के वर्क को बहुत ही इजी वे में कर सकते हैं। देन हम लोग बात करेंगे लेआउट की। लेआउट में बेसिकली क्या होता है, Margins आपको सेट करना होता है। जब भी हम कोई टेक्स्ट लिखते हैं अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में तो आपका जो मार्जिन होता है वो वन इंच गैपिंग होता है चारों साइड से। इट मीन्स कि टॉप से वन इंच छोड़ के आप लिखते हैं, लेफ्ट से वन इंच छोड़ के लिखते हैं, देन राइट से one inch, then similarly bottom से भी आप वन इंच गैप छोड़ के टाइप करते हैं। देन सपोज मुझे 0.5 छोड़ना है, मुझे वन इंच नहीं गैपिंग चाहिए, मुझे टू इंच गैपिंग चाहिए, मुझे टॉप से टू चाहिए लेकिन लेफ्ट से वन ही चाहिए, राइट से मुझे वन ही चाहिए, तो आप उसको कैसे कस्टमाइज करेंगे। ओके, देन मैं मार्जिन ऑप्शन पे जाऊंगा। कुछ Margins का डिज़ाइन होता है, टाइप होता है जो आपको पहले से अवेलेबल कराता है वर्ड, लेकिन मेरे पास कस्टम मार्जिन का ऑप्शन होता है जिससे आप सेट कर सकते हैं कि आपको इंडिविजुअली किस डायरेक्शन में कितना मार्जिन रखना है। देन सपोज मुझे टॉप में टू इंच रखना है, मैं टू इंच लूंगा। ओके, बॉटम में मुझे वन चाहिए, लेफ्ट में मुझे वन चाहिए, देन राइट में मुझे ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव चाहिए। तो आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं कि आपको किस एरिया में कितना स्पेस गैपिंग चाहिए। देन आप ओके कर देंगे तो उसके बेसिस पे आपका मार्जिन जो है वो गैप हो जाएगा। जनरली लेटर पैड वगैरह पे प्रिंट करने के लिए आप ज़्यादा एरिया छोड़ते हैं टॉप से लेफ्ट से। ओके, देन ओरिएंटेशन ऑप्शन होता है। ओरिएंटेशन में आपके पास लैंडस्केप, इट मीन्स कि अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट को लैंड मोड पे रखना है, यानी कि इस तरह से चौड़े मोड पे बनाना है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और पोर्ट्रेट, तो जनरली सर्टिफिकेट्स वगैरह या फिर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट जो आपको लैंडस्केप फॉर्मेट में चाहिए वो आप इसमें यूज़ करते हैं। जनरली सर्टिफिकेट्स ही यूज़ होता है, नोटिस वगैरह। ओके, देन आप पोर्ट्रेट यूज़ करते हैं। Then size generally A four use होता है ऑफिस या फिर जनरल पर्पस के लिए, बाकी लेटर और लीगल डॉक्यूमेंट के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर आप कोर्ट वगैरह से या आप किसी भी लॉ वगैरह सेक्टर में जाएंगे तो आपको लेटर और लीगल डॉक्यूमेंट बहुत सारे मिलेंगे जिसका साइज जो होता है वो लेटर और लीगल फॉर्मेट में निकलता है। देन आप ए फोर भी यूज़ कर सकते हो। और भी डिफरेंट साइजेस होते हैं जो डिफरेंट पर्पसेस के लिए यूज़ किए जाते हैं, लेकिन उसके लिए डिफरेंट टाइप के प्रिंटर्स भी अवेलेबल होते हैं, क्योंकि आप हर एक प्रिंटर से किसी भी साइज के पेज को प्रिंट आउट नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए जनरली ए फोर प्रिंटर यूज़ होता है जो ऑफिस पर्पस के लिए, जनरल पर्पस के लिए, होम पर्पस के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। ओके, तो इस तरह से आपको ये सारे ऑप्शंस को यूज़ करना है और उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आ रहा होगा और पसंद आएगा, क्योंकि इसमें मैं बेसिक बेसिक सारे ऑप्शंस बता रहा हूँ जिसमें लोग अक्सर गलती करते हैं, जिसमें लोग अक्सर परेशान हो जाते हैं। देन व्यू ऑप्शन पे मेरे पास एक रूलर को शो हाइड करने का ऑप्शन होता है। अगर आप ये रूलर अपने विंडो पे नहीं देख पा रहे हैं तो आप इसको यहाँ से व्यू में जाकर शो हाइड कर सकते हैं। ओके, तो ये था आपका कुछ बेसिक ऑप्शंस का ट्यूटोरियल जिसके रिलेटेड, अ, मैंने ये ट्यूटोरियल बनाया और उम्मीद है आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आएगा। सो, इसी तरह मेरे साथ बने रहें और आगे भी मैं आपके लिए इफेक्टिव और मज़ेदार ट्यूटोरियल बनाकर लाऊंगा जो जेन्युइन होगा और जिसका कंटेंट बहुत ही इफेक्टिव होगा, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा सीख सके। So thank you very much, happy learning.